Hare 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 नितलिला प्रविष्णम विष्णु पाद अस्टो तर सतस्री, श्री स्रीमादुभक्तिवेत आंत्रश्रिला नाराइने गुस्त्वामी महाराजी के चर्णों सरजों में सरधा पुस्पाँ जले अर्पन करता हूं। उपस्तित, समस्त, वैस्नव, वैस्नवी, माता, भिताय, भाय, वहन, सभी को में जथा जुग्य प्रणाम करता हूं, हरे कृष्णा, ग्रत कल्ये हम लोग स्रबन कर रहे थे, श्री मत्भागवत गथा की महिमा, श्री विश्वनाद चक्रवर्द ठागुर कहते हैं, अगर हम किसी ग्रत की महिमा को समझना चाहते हैं, वो ग्रत को उपर में चार दिश्व को विचार करने चाहिए, पहला नमपर है, भागवत कथा सुनने का अधिकार किसकी है, ये कथा को कौन सुन सकता है, लेकिन एक स्री सुदेव विश्वामी कहते हैं, जन्मा अंतरे भवत पुन्यम, दथा भागवतम लभ्यम, वो ही वेक्ति ये भागवत कथा सुन सकते हैं, जिनकी पुर्भजन्म में करोडों-करोडों जन्म का कोई पुन्य हुदे हो, तभी ये कथा को ये सुन सकता है, अगर कोई प पाप पापी कर्म की है, फिर यह कथा किया ने सुन सकते हैं, इसलिए ये पत्म पुरान में बता है, कल हम लोग स्रवन कर रहें थे धुंदुकारी कथा, ये धुंदुकारी मतलब क्या है? बले अपना जीवन को धुम धुम करती ती, मतलब अपना जीवन को जो दुखी फिर पिता माता को इतने सताया, पिता तो घर छोड़ कर चली गए, माता जी को इतने सताया, मैया कुय में आत्म अत्या की, फिर उटने छे छे बैस्या को बुला कर घर में लाए, फिर बैस्या उने उसकी गले में रसी बांद करके, कोईला डाल करके, मुह में इसको खतम कर पर ही प्रेत बन गया और इतना बड़ा फेर प्रेत बना जो गोकर्ण उसको नाम पर गया में पिंड़ देखर के आया देखा फेर वही प्रेत बन गया फेर बेटा हुआ तेरे नाम पर में ने गया में पिंड़ दिया तरेको मुक्ति नहीं मिली जो गया में है ना वहां पर जो गया सुर्ण है उसको च्छाती के उपर में भगवान की यह चरना का च्छाप बड़ा हुआ है है इसले भगवान का बर्दान है अगर कोई गया में जाए वो चरना की च्छाप ऊपर में पित फूरु सगिले पिंड़ प्रतान करे उसको जरूरु उधार हो जाए इसले हम मरने का बात सभ गया में पिंड दने के लिए जाते हैं न गवान का भरदान है लेकिन वे इतना बड़ा पापी मेरे नांपर सौ बार भी पिंड़ा दोगvida uma salmon क Glai लेकिन मुक्त मिली तब मिली कई सहे बहले भागवत बता से, मतलब किया है? आपको कुछ भी करने का जरूरत नहीं आओ उतकबल भागवत ने बैट और भागवत कित उता सुने, और कुछ भी करने का तुम्हें जरूरत नहीं, कद जितने बड़े पापी क्यों नहीं हो, अग दोर हमारी उधार हो गाइए। इसका तातपर ये पापी से पापी भी कθा सुन सकता है। अगर कोई सोचे हम क्या कम जणता हम। सब जान रखाए बाघवत कता है। वही भगवान की कःथा , भगवान न सी जिंग्या कondere अगता है। इसलिए उदाहर ने दिया आप सुपदेव गौस्वामी जैसे इतने बड़े ज्यानी कभी होई नहीं सकते। मातरी गर्व में 16 साल तक थे, जन्म को बाद में ब्रह्म्ह में डुबे हुए थे, बड़े ब्रह्मानदी। इतने बड़े ज्यानी 지원 में सुपदेव गौस्वामी। लेकिन इतने बड़े ज्यानी जब भागवत पक्मानदी। क्युए ऎक स्लोग सुण लिया पागल हो गया। सारे ज्यान, ध्यान को त्याग दिया। और भाग्ते भाग्ते आए, साथ दिन तक उनने कथा को उनने, भागवत कथा को सुने, भागवत को पड़े, इसलिए गोस्वनाब जी कहते हैं, बले रामा कथा जेई सुना ताघाई, रामा कथा जेई सुना ते अभावत की, आ क्रिष्णा कथा जेई सुना ताघाई, रिष्णा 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 कथा जेई सुना रासा विशे सयानाता तिन नाई रामा कता जेवि दोला ताखाई रामा कता जेवि दोला ताखाई अगर कोई गुष्मामी जी कहते हैं अगर ठाकुरू की कथा सुनते अगर कोई बोलता हैं हम तो बोरो होगे कितने कथा सुनेंगे, अगर ऐसे कोई बोलता है, पर गोश्वामी जी कहते हैं, ये समझो, पर यह भगवत कथा में क्या रहस है उसको पता नहीं, हन्मान का नाम सुने हो तुम लोगने, कौन-कौन जानते हो हन्मान का नाम, आत उथा हो तो, बले हन्मान जी कौन है, ज्यानी नाम अग्रगन्नक बहुत बड़े क्यानी हैं राम की कितने बड़ा भक्त श्री हनमान जी अगर करोड़ों जागा में प्रभू राम की कथा होगा ना हनमान जी सबसे पहले जाकर कौह पर बैठेंगे और वो स्थान को प्रणाम करेंगे सुरता बगताओं को प्रणाम करके आखों से आशों से गदगद हुए कथा सुनेंगे और जो कथा भिष्रा में हो जाएगा ना फैर क्या करेंगे समको प्रणाम करते हुए वहां चर्न धुल लगा करके हनमान जी जाएगे अब बताओ कि हन्वान की से बड़े होगे हैं, अब बता हन्वान की से क्या बड़े होगे, अगर हन्वान जी कथा को इतने आदर पुर्भग, इतने भक्तित पुर्भग को सुनते फिर हमारी बात की छोड़ दो, इसलिए आप देखना परिखिति महराथ साथ दिन तव कथा लिए परिखित महरत को उन जानते है आपको, क्यों भारत की राजया नहीं थे, वो चक्रवर्थी प्रिथिवी को उपर राजय तो कर रहे थो, वो छोटे मट राजय नहीं थे, भारत का इक मोधी प्राइम मिनिश्टर उसका कितना नाम है, अगर संपुर्ण भारत की जो र तुनियांदारी जो बस्तू है ना तो कभी तमें सांती सुख नहीं देगा, बैडी साओ, दोचारे ब्रती गभ़्ती मरो, अम्मारी घर में क्या ओ रहा है、 तुमारी हाओ थाओ, हम्मोक जागा पर क्या ह strongest कोहीं तन से दुखी, कोहीं मंसे दुखी, और यहां पर जैसे दोखता सुनकर न वहां जाम पर सरगा है। इसलिए ह larg जाउगे हुष boundary भिक्रेद्थ णहिंजए हुआантि मेंD तयान करने और घृत मत मांद को स्वाम जी कहते हैं वह भगवान की कथा सुन करें कमें कोई बोर नहीं होते हैं। लेकिन दुनिया की कोई भी बात सुन कोई भी चीज लो ना बोर हो जागी थो दूनीबाद मा बडिया से बडिया सिने मा आएएग बार देख लो गवत बडिया दो बार ठीक तिसफे भार, हाँठ ठीक तो छौथा बार भर बैट कर देख नहीं सकता हो इसलिए इसी जगत में कोई भी चीज को देख लो ना, वो हर समय के लिए कि संसार का चीज को भी सुख देगाएगे, कुछ दिनी बाद में बोर पन हो जाओगे, लेकिन जैसे घर में थाकरूप को कोई सेवा करता होगे, बही हनुमान चालिसा पढ़ता होगे, बही राधा, डाली के आश्टर को पढ़ता होगे, भगवाल की सिवा पुझा करते हैं, इसमें कभी अलसत आती हैं, अब पता कभी अलसत आती हैं, नहीं आती हैं, इसलिए यहां पर कहते हैं, जो विक्ति कहता है, कथा सुनते सुनते बोर होगे, इसका मतलब है, ये भक्ति क्या चीज है प्रेम क्या चीज है उसको यह चीज पता नहीं बला सरीमात भागवत कथा मृता मकी बला सरी सुप्देव गुष्वामी की इसलिए कथा को ज्यानी से ज्यानी और पंडित से पंडित वेक्टी भी ये भागवत कथा को सून सकते हैं जो दूसरी विशह पर जो विचार है, केते कथा सुने तो कहां पर सुने, जहाओ भागबद तो पढ़ाओ वैस्नवरस्थानि, कथा हमें वैस्नव उसे कथा सुननी चाहिए, जो विश्नु मंत्र में भगवान की दिख्षा मंत्र क्रीगरन की, उनसे ही कथा सुना, जहां तह सब्सक्राइब देखने के लिए दूद लगेगा लेकिन पीओ तो मृतु का करने बनता है उसी तरह भगवान की कथा तो अम्रित है अगर किसी ज्यानी कर्मी भोगी जोगी का मूह से कथा निकलेगा तो उसको अगर हम पान करेंगी वो जहर का कान करता है जैसे समुद्र मन्थन से अंबृत भी निकला और उहां से बीस भी निकला है करते ये स्रीमाद भागवत कथा से करते इसमें बीस भी निकलता है वो अंबृत भी निकलता है भक्तों के मुह से सुना अब्रत मिलेगा, ज्यानी कर्मी जोगी से सुना तो जहरी जहर मिलेगा, क्योंको उसकी हिर्दय में जो होगा उही तो निकलेगा ना, इसलिए कथा बैस्नव से ही कथा सुननी चाहिए, तिसरा नंबर है, भागवत में विश्य वस्तु प्याहि, आरा भगवान ब्रजे सस्तनया, तध्धाम ब्रतावनम, रम्याक काचि दुपासना, ब्रजवधो बरगेन जाकल्पिता बले स्रीमाद भागवत ग्रंत में जो भी सह हैं भगवान स्री प्रजंद रनांदन स्री कृष्ण की कथाई स्रीमाद भागवत ग्रंत में के तो उनकी उपासना कैसे करने चाहिए, ब्रज गोपियों ने जैसे भक्ति की है, गोपियों का जैसे भक्ति हमें करनी चाहिए, कार्ण है भगवान गोपियों को प्रेम में जितने वसिवता हुए और किसी प्रेम में इतने ठाकुर्जी वसिवता नहीं हुए, इसलिए महा प्रहु मत्विदम् थाफ्रादनापः कुछी कोही आधर करो किसी चीज में आधर नहीं केसा इसलिए सची नंड़न कमात्र hecho एक जाए रही की श्रीमान प्रोणापः की जई जई मुझे टहंतर ही邑न की ये तुर पुरान की कथा सुन रहे थे, आज यह मत्री स्कंध पुरान का भी थोड़ी सी कथा सुनेंगे, यह स्कंध पुरान में यह भागवत की कियाक्या महिमा बताए, अब लोग मेरे पिछे-पिछे तरह ताली बजाते होगे, तरह किर्कन कर लो, एक भर निगा लोगे। तो रेशना सादेरा देवो, अपने बारी दिन मित्ति वोद, उन्खे पारी में अमत्तोद, तो रेशना सादेरा देवो, तो बारी में मित्तोत। के अज़ित गहां है हो। राधाजी बरिशामे बारी राधाजी बरिशामे बारी राधाजी बरिशामे बुला दे राधाजी बरिशामे बुला दे राधाजी बरियु राधाजी बरिशामे बरिशामे बरिशामे速ि कर दो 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 राधाजी महरा अशिर चाले राधाजी रमुला मिलचाले राधाजी महरा अशिर चाले प्रादादी में से लादे बचावे उस चावी को भर के लादे लोगे हज़कर के पत्रिभों और प्रादे रादे हम दो पत्रिभों और प्रादे रादे मेरा धाल नहीं सजये भिहारी मेरा धाल नहीं मिले बनवारे जिब की चरण का चड़ी नहीं आदा मजिगत कहीं मत दो नो उसे ना माज राते हो लोडरे वारी नहीं मिले बनवा धाल नहीं मत दो कुर्षे ना और रमेना को ज़ा चि समोर परसिन, को जदेना को जदेना को सयादेना प्रिंदावन विहारि लाल की गुणातितंपरम प्रह्मा प्यापकम प्रयोचते कजिस्तम में भगवान कृष्ण ये संसार छोड़ करके चले जाते ही मैया कुंती सुनते ही उसे समय में अपना सरी प्यागे जाती अगर ये धारने से अगर कृष्ण दरसल कृष्ण सेवा हो रही है तब ही ये सरीर को रख्या करनी चाहिए अगर किसी सरीर से भगवान की भजन नहीं हो घिर्टन नहीं हो भागवत कहते हैं तरवम्किन जिवंती अगर जिन्दा रहना सबसे बड़ी बात होता क्या वर्गत का पेड़ पिफल का पेड़ी जिन्दा नहीं रहते हैं आप तो नहीं हजार हजार सल जिंगा रहती हैं, भस्रा आकिन्न संसन्तुत। जो लोहार होते हैं, एक हापूर, एक धोकनी बेवार करते हैं, जो हवा जाता हैं और हवा आता हैं, तो भई आप एक मसिन भी तो स्वास लेता हैं, ना खाधनती ना मेहंती कि ग्राम पसब परे, किते क्या जानुवार खाते नहीं और बच्चे क्या देते नहीं, कोभी एक सोग काम करते हैं, लेकिन ये सरीरी धार्न करने का तभी सार्थकता, जब ये सरीरी से ठागुर जी का भजन हो, इसलिए मईया कुंती सरीरी को त्याग दे दिया, पांडवन जब देखा कृष्ण नहीं नहीं रहे, फिर आम क्यों रहे, इन्होंने बच्रनाव को ब्रिंदावन का राजा बना दिया, और परिखित महाराज भस्तिनापुर का राजा बना करके, वह भी महा प्रयान में चली गए, एक दिन परिखित महाराज बच्रनाव से मिलने आए, बड़े बेटा थीठ अब का आसरी बात से सब ठीक ठाते हैं, लेकिन जो मैन में बड़ा उदास, वह लेकियों, राजा कब सोभा देता है, जो प्रजा हैं, व्रिंदावन कोई नहीं, खाली-खाली पड़ा हुआ, व्रिंदावन ने खाली क्यों पड़ा हुआ, भगवान जब इसी जगत में आत पुरा आजोध्य वासियों को लेकर ठागुर जी गया, जब क्रिष्णा गये, उनने सखा, सखी, गौल, वाल, क्योंकि ये इसी जगत का ठही नहीं, वो तो लीला करने के लिए गोलो के भरिंदावन से उतर करके आई ते, जैसे कोई नाकव होता है ना ड्रामा होता है, वो हो ये, लेकिन स्री परिखिति माहराजी को पता है, करते हैं भगवान की दो तरह का लिला है, एक बेवाहरिक लिला और एक बास्तव लिला, बेवाहरिक लिला का मतलव होता है, जैसे साधार्मन लिला है, एक बास्तवी मतलव होता है, बास्तव रूप में जो लिला है, करते इसलिए कृष्णा खूद कहते हैं ब्रिंदावनम् परिप्ज्य पाद एकम नगाच्छानी ब्रिंदावनम् छोड़ करें जाता है नहीं मैं तो ब्रिंदावनमे रहता हूं लेकिन ये बात इसलिए सांडिल्य रशी को पता क्यों उन्हों का ये पुरही तो इत्व ज्यानी ह सांडिल्य रशी को बुलाओ आप खोड़ी सी परिखित को ये ब्रिंदावन धाम को बार में बोलो तम स्री सांडिल्य कहते हैं स्रीनित्वम् दत्यचितम्मे रहस्यम प्रजव वियम गोनातितं परंब्रह्म व्यापकं प्रजव उच्छते परिखित तुम ध्यान देखरे सुनो आप लोगों भी ध्यान देखरे सुनो इंधर दर मत देखा करो अवियम प्रजव वियम गोनातितं परंब्रह्म एजो बिंदावन धाम हैं ये सत्व रज और तम ये गोन से अतीत श्री भगवान की धाम व्यापकम ब्रजोच wraps़ते , जो ब्रिंदावन धाम बड़ी व्यापक रूप में है, इसले गुनातितं परंप्रंधम इसले ये ब्रिंदावन धाम कोई साथारण धाम नहीं, इसले कहते है न ब्रिंदावनिके ब्रिक्षको मरम ना जाने कोई टाल टाल और पात पात में स्री राधे राधे होई एक बार स्री आगबर नाम सुने आगबर की एक समय ब्रिंदावन में आए उनको पता चला कि एक सनातन गोस्वामी जो पहले ओभी नवाब का प्राइम मिनिस्टर था लेकिन जब कृष्ण भक्ति की चस्का लगी उनने साब छोड़ करके हम तो रिस्पत दे करके नौगरी करना चाहते हैं लेकिन उनने रिस्पत दे करके नौगरी छोड़ी पता है कितना रिस्पत दिया उस समय में दस हजार सुर्ण मुद्रा जो सोच भी नहीं सकते अरव खरव रुपिया कि जब कृष्ण भक्ति की चस्का लगती है न ये विश्व ब्रम्हांड का सारे बैभव उसको सामने प्रिकी बड़ी जाती है प्रभु की प्रेम का आश्वातने करते हुए और हम तो भगवान को दर्सन करने जाते ही वो इतने बड़े संत हुए ठाकुर दर्सन करने आते था इतने बड़े स्री संत हुए जब उसको पता चला संतों की दर्सन के लिए आया क्योंकि आगवर बड़े धार्मी की था आकर कर देखा, बाबा को पास में कुछ नहीं, एक माला दोली लेकर कर बाबा, हरी कृष्ण पर notch लुए वा मुद्ध को रिख रोली को दूके करें। आप भी पहले प्राइम मिनिस्टर थे, छोड़ करके भजने के लिए आये हो, आप भो दर्सन करने के लिए आया हूं. हम चाहता हूँ आपकी कुछो सेवा करते हैं, उन्हेंने देखा इसका अभिमान है, मैं नवाब हूँ, ब्रिंदावन धाम की सेवा करेगा, उसको पता है नहीं, यह ब्रिंदावन धाम किया है, यह ब्रिंदावन धाम नहीं, बुले चिंतामनि प्रकरसत्म सुकल्प बृक्षम लख्या बृतत शुरभीर अभिपालयंतं लख्स्मी सहस्रसतसं भ्रमसे बमानं गोभिंदंग मादि पुरुसं तमहं भजामि बर बृक्य बिन्दावन धाम घूमी नहीं उच्शिनतामनि बिख्य नहीं कल्प elimता है लगता है जैसे बड़े सुदर भजण गार आए गार आएं अगर कोई छलता है औ Concept to लगता है कोई नाच रहे हैं ॐन्दावन भूमि ये इनको पता नहीं ये व्र मैंदावन धाम की क मुस्या बड़ा सेवा तुझा क ह完了 कि ने कश लोगा करने के टो a तुझ अघ्व trilogy कृणा तुझा मटकर नगे सटमान आप करके देखो आक पास में मराम। करने के लिए पैसा है कि नहीं। सचमुष से आगवर जब सीड़ी में उतरा तब उनने उनको धिबद्रिष्टी प्रदान की। उनने देखा जो सीड़ी बना हुआ था वो हीरे जवारातों से मढा हुआ था सीड़ी। हीरे जवारातों से आगवर देख करते चका चौंद हो गया। वह मेरा देश को अगर मैं साथ बहर बेच दुगना ये एक सीड़ी की कोड़े जो तूट गया मैं इसको सही करने का पैसा नहीं होगा। फिर उसकी सौरे अभिमान दूर हो गया। वह भाईया मैं ब्रिंदा बने का में सवा नहीं कर सकता हूँ। इसलिए यहां पर स्री सांदियल भी कहते हें वाले परिखी बजरनाव ये ब्रिंदा बनधाम कोई साथ आरमा भूमिन ये दिब धाम स्री ब्रिंदा बनधाम हैं। इसलिए देखो जो बास्तव लिला है थात्रों जी यहां सोड़ कर कहीं गए नहीं अभी भी ब्रिंदावन में कृष्ण लिला करते हैं कर में प्रेम नाम जब इस आखंध में प्रेम रुपी अंजन लगाएंगे तब हो हमें देखना को मिलेगा लेकिन हमारी आखंध में क्या लगा हुआ? काम, क्रोथ, लोग, रुपी आंजन लगा हुआ है। इसलिए उनको देखने के लिए प्रेम रुपी आंजन आख में लगाना पड़ेगा। अभी बताओ, अभी मैं क्या करू। भगवान का धाम को प्रकास करो। ठाकुर जी चले गए। धिरे धिरे इनके लिलास्थली अंतर ध्यान होते जा रही है। इसको स्थापन करो। और सारे ठाकुर जी को प्रकास करो। फ़र तुमको ठाकुर को घृपा मिलेगा। इसलिए उनने किया कि कृष्ण कहां पर बजश्री भजाए थे, कृष्ण कहां पर रास रचाए, भगवान कहां पर स्री गृराज बाबा को उठाए, भगवान कहां पर गोचार नकी, ठाकुर जी कहां पर क्या लिला करते थे, उनने माता जी ओई पर खड़े रहो। भाग उनने लिला अनुरूप उनने गाउं भी रख दिया है, देखो, ब्रज में एक स्थान का नाम दीग, और एक स्थान का नाम अडीग, ये डीग और अडीग नाम क्यों पड़ा? ये जहां पर राधारणी मान करती है, और क्रिष्ण जब थोड़ी से मना है ना, छट उनकी मान टूट लिया है, इसलिए गता है धीग खाना, लेकिन अडीग नाम क्यों पड़ा? जब राधारणी मान की, क्रिष्ण बहुत कोशेशी की मनाने के लिए, लेकिन उनकी मान है एक आजनव को नाम क्यों पड़ा? एक समय क्रिष्ण ने बंसरी बजाई, सकھیया राधाराणी को सरिंगार कर रही थी, सारे सरिंगार तो हो चुगा था, लेकिन आख्व में कवल काजल लगाना बाकी था, इतने में क्रिष्ण ने बंसरी बजाई, राधाराणी, भागते भाग पर राधाराणी आई, देखा सारे स्रिंगार्थ, ठीक है, लेकिन आख में काजल नहीं कृष्णा ने, काजल को लेकर राधाराणी के आख में वो आंजन लगा दिया, काजल, लगा करके जिस पत्थर को पर लगाया और अंगुली को उनने उसको पर घीस दिया, अगर आप अ हमारे परिक्मा उहां जाते हूं घर साथ, इसलिए स्थान का नाम पढ़ेगा, आई जे नो, एक स्थान का नाम पढ़ेगा, छत्रवन, छत्रवन का नाम क्यों पढ़ा, बले जिस समय कृष्णा ने गरिराज गुठाया, साथ साल में, साथ क्रोष, और उनने साथ दिन तक उनने स्री गरिराज को खा लिया, बले स्री गरिराज महराज की, अब इंद्र भी आ करके जनिकी चर्ण में माभी मागा, ब्रज में बुरा के बुरा हला हो गया, आज इससे ब्रज का राजाश्री मांके विहारी, अब ये बात राधाज की कान में पढ़ी, राधारानी सु व्रज्ञ का राज्ञा कुछ नाम लेते हैं व्रण्दावन मुद्य को और ब्रण्दावन नामें, बिछने बोल रहे पुर्णावन में राधाजी का नाम लेते हैं, राधा राणी राधा राणी कहते हैं, और कृष्ण राजा कहीं से हो गए, और नवासी बल कभी नहीं हो सकता हैं, बले हम कृष्ण को पर आक्रमन करेंगी, इतने में राधा राणी राणी बन करके सिंघासन अबर बैडी गई अर सम शक्कियां चामर बेंजर चत्रधार में की और गोःकिवान ने जाकर किर्ष्ण को पर आक्रमन किया और भगवान को बंदी बनाया भगवान बांके भी आ रहे बोले कैसे बोले फ्रेम से खुलो की माला से बंदी बनाए और बंदी बना करके कृष्ण को ले करके आए जब आये इतने में राधा रणी पेकर शर्मा गई राधा कृष्ण तो नो वैठे सक्क्यावरी के आ रती अर्प्त। और कृष्ण स्वयम अपना हाथों से राधा रानी की अभिस्य खरवाए entertain कृष्ण स्वयम श्तिरधर्म की कि आज से ब्रज का राजा मैं नहीं हूँ, ब्रज का राजा स्री राधा रानी की इसलिए अब ब्रज में जाओगे ना, जो जो गाउं अपना नाम सुनोगे ठाकुर जैसे जैसे लिला की वो लिला के अनुरूप उस्थान का नाम बेज़ा ही पड़ा हुआ है। इसलिए बजरनाव ने ब्रिंदावन धाम का प्रकासित किये और उन्हें बहुत सारे ठाकुरु को उन्हें प्रकटित किया। गोबिंदा, गोबिनाथ, मदन मोहन, राधा रामन, राधा स्याम। बहुत बहुत ठाकुरु जी को उन्हें स्थापन किया है। और उन्हें श्री एक ठाकुरु है जिसका नाम साखी गोपाल। क्या नाम है। जो और से बलो, ये साखी गोपाल उनने स्थापन किया है, अभी भी वो ठाकुरजी जगरनाथ पुरी में, वो साखी गोपाल नाम से प्रसित है, मता जी, वो बच्चे को बलो, पिछ दे ले, कि सामेने में रखे, मता जी, बच्चे को बलो, पिछ ले जाओ, इसलिए वो स्थ जाओ, साखी गोपाल उसका नाम पड़ा, बले, साखी गोपाल क्यों नाम पड़ा, दियान देखर सुन लो, बले, एक समय, दो ब्रामण तिर्यत करनी जाते हैं, एक छोटा विपर, एक बड़ा विपर, जो चोटा विपर जो बड़े जवान था, उनने बड़े वीपर की बड़ी उसने सेवा की, और उस सारे तिरतों को ब्रहमन करते करते जो ब्रिंदावन में आए, पहले ओ गोपाल जी का मंदरी में रोके, जो ब्रिधा ब्रामन था, छोटे ब्रामन को बोले, बोले देखो, अगर तुम नहीं होता तो ये कभी भी ये तिरतों नहीं कर सकता था, तेरी कृपा से, तुमारी सेवा की बज़े से मैंने तिरता की, मेरे मन में एक इच्छा है, बताओ, मेरी एक बड़ी प्यारी बेटी है, मैं चाहता हूँ, जब घर में बापस जाओंगा ना, वो बेटी को तुमसे साधी दिला दिना, छोटा विप्रगा देखो, आप मेरे पिता जैसे हो, इसलिए मैंने आपकी सेवा की, आपका आश्री बाद मिले, इसलिए आप बेटी को साधी करने के लिए नहीं, दूसरी बात है, जद्य भी हम दो नहीं ब्रामने हैं, लेकिन होने पर भी में छोटा जाती का ब्रामन, तुम बड़ी जाती का ब्रामन, तुमा वेटिको जरूर में साधी दिल आँगा, घर में आए बिरिधा ब्राह्मन आपना परिवार को गुला करके सारी बात को बोली, शून करके परिवार इतने भिगड गए, आपको पता नहीं हम उच्चे कुले के ब्राह्मन, और छोटे कुल का ब्राह्मन हमारी परिवार हमें क्य वह भुलेगा अगर हमारी वहनी को साधी दिया ना जह रखा अगर मर जाएंगे सबके सब वह ने जो ठाकर को साथी करकर आए तो पथर जो कि आ बात करता है ये पथर तैयरी हो गई, बले दुष्ट, एक पर तो हमारी पिता जी की सारे तुमने संपद छीन लिया धदुरा और धदुरा खिलागर के तुमने छोड़, उनको सब कुछ लूट लिया, फिर हमारी बहने से साधी करना चाहता हो, उनको डंडे से उनको भगा दिया, उसने ग्राम पं अचाहे तो बले कोई तुम्हारी साखी किया है, कोई साखी किया है तुम्हारी प्रामण ने तुम्हें बेटी दने के लिए बताया, अहां बले ब्रिंदावन में गोपाल जी को साखी किया था, बास बड़ा विप्रकी बच्चों को मौगा मिल गया, बले जा जा जा, ब्र पुर्न विश्वास था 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 थ थाकुर जी बोल रहे हैं, हम कहते हैं थाकुर क्या बोलते खाते हैं, थाकुर जी स्वयम बोल रहे हैं, तुम ने कभी सुना हैं, थाकुर कभी चलते चलते जाते हैं, इतने बात को पकड़ लिया, अगर चलते चलते जाते हैं थाकुर क्या बोलते हैं, अगर आप बोल रहे हो फिर आपको चल करके भी जना पड़ेगा, थाकुर तो फस गए, ठीक है मैं चलूँगा एक काम करियो, बताओ, मेरे लिए एक सर चाबल का खिचड़ी बनवाओ, इतना दूर चल करके जना पड़ेगा, तो उने खिचड़ी बनाए, थाकुर जी सब खा लिए थाकुर जी खा बहुत देखो, मैं तेरे पिछे पिछे चलूँगा एक काम करना किया आप, पिछे मोड करके नहीं देखना, नहीं तो मैं ओहीं रुख जाओंगा, मेरे को पता कही चलेगा, आप आ रहे हो, मेरे पैयार में नुपुर बांदो, नुपुर का चंचम आवाद इसे पता चले आवाज बंद हो गया, उसने देखा यहां तक तो आवाज आ रहे थी, अभी यह आवाज बंद कैसे हो गई, ऐसे नहीं, वहाँ पहुंच करके देखा ठाकरु आए नहीं, हम तो करके पास में आई गए, अगर ठाकरु जी नहीं जाएंगे तो हम राजा को फिर बुला दू ब्रामोन जागर के हला मचा दिया, भया बिरंदा बने से गोपाल जी चलते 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 उडिशा तक आगे हैं, अब सब के सब उचल दुनिया उमड ठाकरु को दरसन करने के लिए, और सत्मुष ठाकरु जी सब को सामने उन्हें साखी दिया, यह बड़ा विप्रण उन्हें मेरे को साखी करके बताया था, लेकिन घर की दवा पे उन्हें आकर के बात को पल्टा दिया है, लेकिन उन्हें बताया था, इसलिए उन्हें साखी दिया है, इसलिए अभी भी वो स्थान का नाम बताया साखी गुपाल, अभी भी ठाकरु जी वहां पर है, अभी र अध्य देश का राणी भी आया थी तर्सन करने के लिए, अभी राणी को पास्क में एक हीरे की बेसर था, उसने मनमन में सोचा, अगर थाकरुजी की नाक में अगर छेद होता तो, मैं अपना हीरे की बेसर थाकरुजी को पहना ने। राणी ने मनमन में सोच करके गई, लेकिन जब रात को सो गई ना, खाकरी शुक्न दिया, बले महाराणी, आपकी इच्छा है मेरे नाथ में बैसर बहनाने के लिए, मैं जब छोटा बच्चा था, मेरी मैया ने नाथ में छेद करके रखा, अभी भी वो छेद है, लेकिन वो ना, मिट्टी से बंध हो गया, तुम हीरे की वेसर लेकर क्या आओ, थोड़ी से नाखुन से तुम मिट्टी को हटाना, देखना अभी भी वो छेद रहे, राणी को तो नीद खुल गई, राजा को सारी बात बताई, बले चलो हम चलते ही, सचमुश से आ करके देखा, ठाग ठागुर जी को नात में पहिनाते है, अभी भी थागुर जी नात में हीरे की वेसर अभी भी पहिनते हैं, लेकिन पहले ठागुर जी को पास में राधाराने थी नहीं, उहां पर राधारानी पहले थी नहीं, अक्यले क्रिष्ण की पुजा होता था, लेकिन क्रिष्ण का मन यह लगता है रादार्जी के को पकर को लुभी प्रिशन का मन कज लगिए इतने में क्रीश्ण की इच्छा से जो फुज्रिक था उसको बैटी वट encar करका और रोज सुंदर सुंदर थागुर्जी के लिए मला बनाथी है तागुर्जी को पेनाती है फागुरुजी भी बड़ी सुंदर स्रिंगार करती हैं लेकिन ठाकुर जी को मंदिर में तो साई न कराते हैं लेकिन ठाकुर जी मंदिर में नहीं सोते रात को उसकी बेटी को पास में पुजारी को बेटी को पास में ठाकुर जी सोते हैं एक दिनी क्या हुआ देखो नियम है जब ठाकुर जी की पट खोलो ना, वो हठाप नहीं खोलनी चाहिए, पहले ताली बजाओ, नहीं तो कोई भट्ती बजाओ, पता नहीं ठाकुर जी अंदर में क्या करते होंगे, इतने में पुजारी नहीं, जब वहां पर बेल बजाया ठाकुर जी की मंदरी खोलने के लिए, लेकिन न मंदुडि में ठाकुर रही नह versuchen को रहे थीका थाकुर आदक हुआ है। जब पुजारी जी आये वो देखा ठाकुर की सोने की बंसुरी नहीं उसने तो हला मचा दी ठाकुर की सोने की बंसुरी कही चोरी हो गई राजा सियाइड लगा दिया और ढूंटे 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 देखा पुजारी की बेटी की घर में सोने की नुपुर्मिनी, राजा को तो बड़ा कुरोधाया, बोले तुमने सोने की बंसरी खुद चोरी करके, और तुमने हला मचा दिया, चोरी हो गई, उसको जल में बंद करो इसको, अभी पुजारी को जल में बंद कर दिया, अभी ठाकुर जी सोच रहे, हाई रे, मैंने चोरी की और मेरे सासुर साहब जल में बढ़ोगे। सासुर लगता ना था कुछ उनको बैटी बन करें तो राधाराणी आए। राजा को उनने सोपन दिलाया, बोले महराज मेरे को राधाराणी के बगर आपने खड़े कर दिये। राधाज की बगर मेरा मन नहीं लगता है। बेल बजाय तो उसी समय में तहां पर बेटी को पास में था जल्दी जल्दी आया तो मैंने बंसुरी छोड़ करके आ गया। एक काम करो जाओ, उसकी जो बेटी को दुल्ध है नी बनाओ, मेरी जितने सारा अलंकार को बेटी को पहिनाओ, उसको पालक में बैठाओ, और दुल्ध है नी बनाओ, और गाजे बाज्या को साथ में ले आओ, और मेरे साथ में साधी कराओ। जो बेटी को लेकर आए, जब मंदिल में अंदर में प्रवेश किया ना, अपनी आप दरवजा बता होगे, अब दरवजा खोल करके देखा, वो बेटी है नहीं, बेटी ठाकुरुची का अंदर में ही समा गई, फिर राजा को पता चला, राधाराणी के बगर कृष्ण अकेल कभी होई नहीं सकते हैं, फिर उनने बड़ी सुंदरी, कभी जाओगे ना देखोगे, इतने बहुत बड़ी राधाराणी को उनने अष्ट धाकु से फ़र बना करके ठाकुरुच के पास में रखा, इसका मतलब है, हमारी भक्ति में ठाकुरुच कहते हैं, बले आकेला माध इसका मतलब है, अकेले कृष्णा पुजा नहीं करनी चाहिए, राधा के बगर कृष्णा आधा, जो अज्यानी है, वही लोग पही अकेले कृष्णा को पुजा करते हैं, इसलिए राधा के बगर कृष्णा आधा हैं, इसलिए यहां पर हम देखते हैं, हमारे कमल दिदी किसने तक राधारानी को लेकर के आई हमारे कमल दिदी ने उनने बहुत सार राधारानी को लेकर के आई जिन जिन को घर में अकेले कृष्ण थे न सबको उनने एक एक राधारानी दिलवाए अभी हर घर घर में राधा कृष्णा दुनों की हुजा हो रही है उनके लिए तालीब हो जाओ जै उनने इस राधा राणी को लागर उनको सभी को उनने राधा राणी दिलाया बला स्री मति राधा राणी की बला स्री कृष्ण के नहीं आलाले की जै जै स्री रादे जै जै स्री रादे जै जै स्री रादे इसलिए यहाँ पर श्री बजरनाब जी जितने ब्रिंदावन में अभी आप ठाकुर दर्सन करोगे यह बजरनाब को तरह स्थापित किया हुआ है नंदगा कहा पर बरसना कहा पर कहा कृष्ण रास रचाए यह बजरनाब खाही यह देने फिर उन्हें जब ठाकुर जी को स्थापन किये भगवान की आस्री बादेने को बर्मे ठाकुर जी को आस्री बाद में लादे एक समय कृष्ण का जो 16108 पट्राण्या थी कृष्ण ज यह कलकल कलकल नाद से बह रहे हैं और बड़ी प्रसन नहीं तो महिश्व ने कालिंदी को पुचा कालिंदी कृष्ण विरह में हम दुखी हैं लेकिन तेरे अंदर में कई दुभने तो बड़ी आनद हो जो देखो राधा राणी की सर्ण में मैंने गई हूँ राधा जी की क बड़ी पास से पता चलता हैं अभी भी कृष्ण विरंदावन में हैं कृष्ण विरंदावन छोड़ी कहीं जाते ही नहीं बाहर अभी कृष्ण विरंदावन में पुर्ण रूप में विरंदावन गये हैं आप लोग कोन कोन गये विरंदावन में यहां के भक्त लोगत अ यहां पर ठागुर जी के लिए फूल की सज्ज्जा लगती है। लड़ू रख लेते हैं, आप सबरे सबरे मंगला आती में जाओ, देखो गई वहां पर, ऐसे लखना ही रात को किसी ने आ करके फूल की सद्या में सो कर गए, लगए जैसे दोनों कोई आ करके सो कर गए थे, कभी लड़ू नहीं मिलता, कभी लोटे में पानी नहीं रहता हैं, अगर कोई जबरदस्ती है, अगर कोई रूग लेना किलम में देखना चाहता हूं, क्या होता है, वो मर जाएगा नहीं तो गुंगा बन जाएगा थे, हमारी मंदरी को पास में ये सवा कुझ, मैंने दो उटना देखा अपना आखों से, जो मैंने पहले-पहले आया था, वह हला हो गया, किसी माता ने, जो और जबरदस्ती रह गई थी सेवा कुझ में, वो सरीर मरा हुआ मिला है, और एक दिन देखा, एक विक्ति पागल हो गया, उसका अंदर मरा करके, क्योंकि जो एक बार ठागुर को दरसन करता है न, वो भोलने का रहने का लागी नहीं रह जात इसलिए अभी में ठागुर जी वहां पर नित्य लीला करते हैं, अगर सही सही उनको, अगर सही सही उनको कोई रिदय से ठागुर को फुगारता है न, ठागुर जी अभी में इसको परमें ठागुर जी कृपा करते हैं, इसलिए हमारी संप्रदाय में एक सल्तों हुए जिन का नाम ते स्यामानंद नाम था, जब ये ब्रिंतावन में आये गुरुजी बल देख बेटा, सेबा के बगवर मेबा नहीं मिलता हैं, अभी भी सेबा कुझे निधुवन में थाकुरुजी अभी भी लिला करते हैं, जाओ वहां पर जाडु लगाओ, वो बड़ी रो रो करके राधा जी का नाम को ले करके, बड़ी रो रो करके राधा राणी को भुकार दे थी, बले हे राधे, कब मेरे उपर में तुम कृपा करोगे। एक दिन राधा राणी जान भुच करके दरसन दने के लिए भाहना से उनने अपना नुपुर छोड़ करके चले गए, संत जब सबर आये, घोर अंदकार, घोर भना, घोर जंगल में उनको सोने के नुपुर मिला, तो उनने गुरुजी को दिखाया, गुरुजी भी कृष्ण लिला में मंजरी सखी है, बले बेटा, राधा राणी तेरे को दरसन दने का बाहना बनाए, बेटा किसको देना नहीं, बलना जिनका चरनक का नुपुर उनका हाथ उनकी चरनक में पहिना दूगे, लली ताविसा का आती है, बले चरनक की नुपुर मिला, बले मिला है, देदो हमारी घर की बहु की है, बले जिनकी चरनक की नुपुर वो स्वयम आए, बले हमारी घर की बहु है, नई बहु है, तू कै गरीं थांड़ केसे संत हो, एकिसे संत हो, बहुत हो, जो कुछ भोलिगो गुष गुड़ अगने कीटर के बोला के लिए राधास को भोली पहना जेफिल्छी थे पक्रिक्षारी के हिनकीपख प्लेके राधा राधाजी की चरनस परस होते ही, इसकी रोम रोम खिली उठा, आखों से आश्वों की जरी बहने लग गई, बले है राधे, जब आप इतने दूरतव कृपा की हो, मुर्कों दरसन भी तो, तो राधाराणी आखों का पटी खोल देती है, पर सक्यात स्री राधाजी की दरसन हो पाहल के घंगरों, नपिकारती में थिखर गए, शामाजो की पाहल के घंगरों, मोरा जर्जों के पायल से अम्दुरू बत जर्ण ने खरिगे जड़े छुछ बत जर्ण ने जड़े खरिगे जान माझ माण भी वाय टेंग बरूइट्ट्न झाल झाल माललई खुज में उती करती दो दें मं शनक जामाँ थ्यारे अग्वड़ जब है द्टि राशी की जाए सखी सब भलहारी जाए सभ भलहारे चाहे सबी रखो ले आदे दिए तोती पाया मज़र इतने घुम्रों तोती खाय अलब भेटे घुम्रों घुम्रों भी खर की किज़र गए घुम्रों भी खर की किज़र गए चाह मादों जोशी इपाये इतने घुम्रों आपिटम किपये ही दननों आसमें दनना से चाम दिया ही आपिटम किपये एakingी जाकुटामारे चाहे ना पुर्शात सुने नहीं को ये पायल की अच्छा तुलाएं झाल की अच्छा तुलाएं को ये किदर हां जो उधर कए की उधर कए उधर कए की उधर कए जा माझू झाल काया तुलाया तुलाथ राक जो के आयरे के दो मुझा श्री लुड़न तई दूढ नहीं मिले कर भुम्रों खुनी पाये दिन घुम्रों के दने नहीं बगर कर भुम्रों बगर नहीं मिले कर भुम्रों ना जाने ये गैशे नमें ना जाने गैशे बने पारची गैशे उतर गए शावरों की खाले मुपयों का मजू की खाले वाले मुपयों की खाले गैशे जावरों की खाले ऑाव की खाले सुर्ती मेश मेलने घ्डियों की खाले तब इन दिवान का भी सेवा को रंज पै तोड रही यह मौनादत पर है तोड रहे जोड रहे जोड रहे जोड रहे जोड रहे उम्रमेले बद सीमस करें भुम्र मेरे बद बाते खुम्रू बाते लो बाते पांच पाल पाल की सोखे उवर गये जामादू की सोखी उगर गये जामादू की कायर बिखर गये जामादू की कायर बिखर गये इत करक में बिखर गए नति करक में बिखर गए इत करक में बिखर गए जामा जो के आजर के घुम्रों जल आदे जल आदे जल आदे जल सी आदे जल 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 आदे ठरी किष्ञा जम रिश्ण विश्णवार और माध्यानLA बालेक इस्वाइटिंट ज्ञाइट ढructured झाला, यूझे भैदिक इस्वाइट ज्ञाइट पिस्षाइट जफिक्षर जला ओ! बिच्छ आए तो लोग वह बेट जाए ना और आगे आजा है तो खाली जाए पर बेट जाए ना फिच्छ आए पर बेट जाए वह बेट जाए तो खाली जाए पर इधर वह बेट जाए ना-बी जाए ना-बी-घ्टावन शिरादे। इस लेल अभी भी ब्रत्तावन में movie लिवला कर रहे हैं। लेकिन कि जिसको उपर में ठाक्र का किरिपा हो ठाकुर अभी भी उन स्न्तों को ठापुर जी दर्सन देते हैं तो यहां पर बताए अभी निरुपन करते हैं जो सुरोता है भागवत कथा हमें कैसे सुननी चाहिए द्यान देखर सुनो आज मैं बलूगा कल आपसे सुनूगा जो मेरे को बोल देगा न फिर कल में इसको इनाम दूगा जो सुरोता दो तरह के हैं कितने तरह के हैं जो और से भाला कल कबल आपको इतनी सी बात बचा हुँदा सुरोता कितने तरह के हैं ठीक है इतनी सी बात याद रखना भाले सुरोता दो तरह के हैं एक तो बढ़िया सुरोता है और भी एक घटी आस रोता है जो बढ़िया सुरुता है बहले वो चार तरह के कितने तरह के plan किया है पहला नमबर हंस जैसे हंसो को आप दूद दो देखना वो दूद दूद ओपल पी लेता है और पानी-पानी को छोड़ देता है हमें हंसज जैसे सुरता बननी चाहिए, पहला नमबर, दूसरा नमबर है मधु मखी, एक होता है मखी और एक होता है मधु मखी, जैसे चारी तरफ में फूल फूल खिला हुआ, लेकिन थोड़ी सी किसी एक जागा पर गंधी की होगा, अगर मखी जाएगा तो कहां पर बैठे एक ही फूल है मधु मखी जाकर कहां बैठेगा फूल पर इसलिए हमें कथा कैसे सुननी चाहिए मधु मखी जैसे मखी जैसे नहीं हमें मधु मखी जैसे बननी चाहिए, लेना कांटा बिक हमें फूल क्यों नहीं हो मधु मखी वहां भी बैठे करके सहेद को लेकरके बड़ मचली देख़े होंगे stomach अब देखना मचली का आखे का पलक है वो खुल ही रहते हैं कभी झपते भी कभी नही देखोगे हैं मतलब किया है बेखो जैसे खीरी समुध्र में मचली हर समय दूद्यूद को पान करता है हमें मचली जैसे कथा सुननी चाहिए, मतलब है तक तक लगा करके एक अख्यर हमारी चूप नहीं जाएगा, इसलिए मचली जैसे, चौथा है चातक, ये के चिडिया है, ये चिडिया का अगर सुभाव है, वो किसी नदी का पानी, तलाब का पानी नहीं पिएगा, वो केवल स्वाधिर अख्यत्र का पानी पीता, जब बारिश होना, इसलिए हर समय वो बोलता है प्यासा हम, मैं प्यासी हूं, मिरको पानी, पानी करके चिल्दात रहता है, इसका मतलब है हमें शातक जैसे कथा सुननी चाहिए, कथा सुनेंगे तो ठाक्रशी की कथा सुनेंगे, भगवान की कथ सुनेंगे दुनियादारी बैटी करके उसकी बहुत साथ में साच की लड़ाई हो रही है उसको चोरा चोरी को लगर भाग गया किसम कथा को नहीं सुननी चाहिए बैटी करके सुने तो ठाकुर जी की हमें कथा सुननी चाहिए कद ये चार तरक होगे बढ़ियास रहता है याद रही है आपको याद रही है बोलो तक आप इने बताय था अंसर बचली अच्छा है इसलिए आप लोग याद कर लिया दूसरे तरका जो कि घटियास रहता है पह इसका सुभाव है आप इसको जैसे सुनाओ न वो ठीक बैसे आपको दो बार सुना देगा लेकिन अपना जीवन में भी एक अठ्यर को पाल्ग में करता है कद ये भुरुन्दू मतलब क्या कथा सुनेंगे सुना भी देंगे लेकिन प्रभु का भजन खुद ने करेंगे ख को खाएगा नहीं देखना वो बभुल का पेड़ कांटा के ब्रिखत आता है अपना मुह से खुद निकलता है उसको ही खाता और उसमें आनंद लेता है मतलब जो वेक्ति भगवान की प्यारी प्यारी कथा नहीं सुन करके जिनको कांटा जुकत जुसमें दूख ही दूख ह कि वही बात स्थे चाइगा इसनिया में हैं । कहीं अगर एकत्रितरम होते हैं दुनिया की बात मत करो संसार का बात ना दुखे डुखी ज्जब करिष्ट है संसार का में शांती नहीं है किसको पूछ़ो कई से ठेक ठाक उपर से वह लेगीं अंदर की बात होच हुछ है tôi कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई धन से दुखी, कोई परिवार से दुखी, कोई पैसा से दुखी, कोई पती से दुखी, कोई सा से दुखी, कोई बहुं से दुखी, अब देगरा, दुनिया की बात करो, दुखी दुखी है, इसलिए यहां सिख्या देते हैं, चोटा जाती का बाग होता है वो हीरनों को पकड़ नहीं पाता है उसको पता हीरनों को मैं पकड़ नहीं पाऊंगा लेकिन वो हीरन को कब आकरमन करेगा जब हीरन कोई सुलीली सुंदर सब्द सुनता है उसका कान एक दम खड़ा हो जाता है उसी समय में ही यह आकरमन करता मतल अब है कुछ ऐसे स्वरता होते हैं वो खूद कथा नहीं सुनते हैं लेकिन जो पास में जो बैठ करें कथा सुनते हैं उसको भी सुनने नहीं बिना कारण की कारण उसको साथ में बात करते रहेंगे कदी ये भेडिया है और जो चौधा नंबर है कदी ये बलत बग गया आप इसको कोई भूसा दे दौ ने तो खूदर अप्षाल दो इसमें इपकुछ भरक नहीं समझता हैं दोनों को भराबर मानता मतलब किया है Θागुरड़ की कसा हो ने तो दुनियाधार की बात हो उसमें कोई भरक नहीं बानता है where दोनों को जो भराबर मानता है गलizada नहीं वाया जो कथा हैं कदि ये चारी तरक है। पहला नमबर है सात्वी, राज़ Season, तामसि riots और निर्गौनऄ। ये चारी तरक कथा है। पहला नमबर है सात्वी…. सात्वी कथा किसको कहते है? एक महीन होㄹ, दो महीन हो कथा तो सुनेंगे। लेकिन उसको बाद में फ़र कथा से कोई मतलब नहीं रखते हैं राजस की कथा किसको कहते हैं बढ़े ठाड बाड से कथा को आई जोने करेंगी आओ सब को सब दुनिया को निमा तरनत की कथा सुनने आओ कथा सुनने आओ लेकिन खूद बैठे करे कथा नहीं सुने, दुनिया को बुलाएंगे कथा सुनने के लिए, लेकिन ये खूद कथा में बैठे करे कथा नहीं सुनते हैं, करती ये राजसी कथा है, तामस की कथा किसको कहते हैं, जिसे साधी भी कथा होगी, कभी मन लगा करे सुनेगा, मन नही तो फ़र खड़ेगों फ़र एक चक्र लगर आए जाएगा ने तो बीच में आएगा ने तो कता की लास में किसी तरसा आएगा पहर चला जाएगा नहीं ऐसे कथा भी नहीं सुनी का था एक मन से कथा सुननी चाहिए कला मुस्थ ना ये कथा को क्या बताया, ये कल्प विख्या बताया, कल्प विख्या मतलब है, ये कथा को जो एक मन से पूरी कथा को सुने, जो भागवत से मागो, साथ दिन में तुमारी सारी इच्छा भागवत तुमारी पूरी कर देती है, पूरी कर देती है भागवत कथा, इसलिए भाग आकावत कथा को कोई साथार ममत सम्झो कल सुन रही थे ना हम कितना दूर से कथा सुनने के लिए आए दस वीज सा किलविटर कथा जब ओस शौरग के देवता लोग भी सुरुप छोड़ करके आते हैं स्वयम संकर जी कैला से छोड़ करके आते हैं, ब्रह्मा जी ब्रह्मलो को छोड़ करके आते हैं, गरुड जी बैकुन को छोड़ कर कता सुनने आते हैं, इतने कथा की महत्व है, तो वो क्या बेकुबे कता सुनने के लिए आते हैं, उनको पता है, भाईया सांती मिलेगे तो ये भगवान की कथा में ही सांती मिलेगी और कहीं नहीं मिलेगी सांती, इसलिए संकर जी हर समय सत्संग में डुबे रहते हैं, हन्मान जी दीन भर कहीं में राम कता हो, जाकर बैठ करें कता सुनते हैं, क्यों? कता में सांती मिलती हैं इसलिए कहते सही कथा है, बैया, माय की बाले इस कथा तेज कर सकता हो, कहते जो सही कथा है, कहते जिसको कहते निर्गुन, निर्गुन मतलब होता है, कथा कैसे सुननी चाहिए, मले सदा सेभ्याम, सदा सेभ्याम, स्रीमती भागवती कथा, जस्या स्रवण मात्रेन, अरिस्चेतं समास्रे, पले कथा गोही जिसने जिवन में अपना प्राण बना दिया, नियम करके रोज भागवत पढ़ो, ने तो भागवत गीता पढ़ो, ने तो रामाइन पढ़ो, घर में रोज नियम करके कुछू ना कुछू सद्ग्रत को हमें पढ़नी चाहिए, इसले स्री सुक्देव गुस्वामी कहते हैं, जिसकी घर में भागवत का एक स्लोग पढ़ाई हो, अगर एक स्लोग नहीं, आधी स्लोग हो, आधी नहीं, अगर आधी स्लोग किसकी घर में भागवत का पढ़ाई होगा तो उसकी ग्रिह में स्वयम ठाकुर जी का निवास हो जाए राधा कृष्ण स्वयम मां के वियार इसी घर में निवास होता है। इतने महीमा ये भागवत कता की। इसले घर में नियम करके जरूर गिता हो, भागवत हो, रामानिका तो चौपाई हो, रोज उसको पड़ा। देखो, ध्यान डेखर सुन आए। एक स्वाव तो हमारी जो बड़े गुरुजी थे ना, अब ल्डाम की बात सुनों। को भी इसने बश्च ने बुले गुरु धरिव, बच्चे हमारी बात ने सुनते हो, तो अगर्धर की चान, बच्चे बात ने सुनते हैं। त Cant from God land बच्चों को रामायन नहीं पढ़ाएगा उसों बच्चे कैसे पिता माता की सिवा करने चाहिए यह रामायन कहता है बच्चों को रामायन नहीं प्रात उठाही रगुनाथा और मात पीत गुरुन नमई माथा भगवान स्वयम राम चंद्रव क्या करते थे सबसे पहले पिता माता की चर्मा चुटे थे अब लोग रामायन देखिया हो? कौण कौन देखिया हो? अब देख ले ना, जब दसरत महरां जए सरी ने किये हूए भगवान राम चाहर करके चर्मा कि सिवा करते हैं भागवान स्वयम पिटाजी की초न की सेवा करते हैं जं hepsे भागवान राम कितना साल के लिए ब्नवास गये थे । कुछं बोलेगा ? आँ Papai Da Vinay la पिटाजी की आगया को पाल मावन करने के लिए tre झा गये। अपना पिता जी नहीं, रामायन देखोंगे, पिता जी मना कर रहे थे, दसरतमाराज मना, नहीं तो मत जा, लेकिन अपना माता जी की सेवा के लिए नहीं, आउसलया नहीं, कही कही, वो भिमाता की आदेश को पाल्म करने के लिए, ठागुर जी चौदो साल के लिए बनवास प्रेदे ना? अगर आप अपना बेटे को बोलो, बेटा, भगवान जो चौुदो साल के लिए गए तो चौुदो दिन के लिए पिता माता के सेवा के लिए कहीं जाओ, आदे से पालना करने के लिए, बताओ तुमारी बेटा जाएगा किने। वो हनीमुन बनाने के लिए जा सकता हैं, भूमने के लिए, चौुदो दिता के लिए, लेकिन पिता माता के आदे से पालना करने के लिए नहीं जाएगा भो, देखो त्यांदेगर सुनाओ, यह हमारे बड़े गुरुजी कहते थे, कमी किसकी है, वले यह पिता माता की कमी, व इसलिए भगवान जो अजोधिया, उलका नाम था अजोधिया, क्या नाम था? अजोधिया मतलव, जहाँ पर कोई लड़ाई जोगणा निए होता है, अबध हो, अबध मतलव जहाँ पर कोई मरत्य नहीं, गुरुजी कहते हैं, राम जैसे बेटा हो, सिता जैसे बहु हो, अल्लप कुछ जैसे नाति हो, होता हो, बास ओई भरी अजोधिया हो, जहाँ पिता पहला संस्कार पिता माता से पढ़ेगा, पहला गुरु तो मा है, उसको बाद में पिता जी, पहला गुरु मा है, ठीक है ना, इसलिए खूद भजन करोगे, हरी नाम करोगे, तब इसलिए बच्चे सिखेंगे, अगर मा दीन बर स्मार्टपोन लेकर पढ़ी हुई, दीन बर जी भी खूल कर बाइट होई है, अब बता बच्चा क्या से कहा, तुम से बढ़े, सीख नहीं सकता है, क्यों तुम खुद करते नहीं, जब तुम करोगे बच्चे तब संस्कार बनेंगे, असलिए क्या करो, हरी नाम करो, भचन करो, भगवान की रामान की तापड़ो, देक जो घरी तुमारी बरंदावन धृम बने जाय की, बला सी बरंदावन भी हरी लाल की, आज के आनन्द की जाए जाए शी रोदे, है जाए जाए श्री रोदे, हँ है जाए शी रोदे, हाँ आप dependence मेरी फीछे दो मेंटि के लतहन गरना, तालिब जात हुआ कैं के लनकोना, ब प्रिष्णा, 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 प्रिष हाई है कृष्णा है अधिए ही दिदि कर देरे इस जरह लोगारीना कृष्णा की जरा ने मीडिद अले इक जरह इंब है Wy भान इस जब्दारिनि जरा इस मेफिस जर्भ इस भी बिच्ञाई मुष्ना फिक टूंता लिए अशुते हौड़ कि अखी मुष्ना धूता है। भ"! भ्ष्णाई मुष्णाई मुष्नाई भूर पैंदे व्ला कुऌ्षिक टॉप्स Virginia सप्तितो भुषब आझ सप्तितो हरी भूल हरी भूल कोंया दिम्न लगे के लूदो कि एया दो का ऑने से कुघ Water लूद देल टो कोके बने समकर में को जागा वांदे भूल और नुद रो नका खाएते नेश जरदा कर दिख को दिख कोता है इज हुआ अओतर टे को जंग एदेना फिर यार्दे नाज आ आज Celt आजी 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 का तने कृलतjung के और समय आजी आजी ९े आजी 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 श्री मर्द भाग गोत कता मृत मकी जय जय झाय को ये रहे बल जनमा दस्या जतन यादितर दसा पार्थे स्वरी ज्यासवारात तेने ब्रह्मा हिदायो आधितवे मोहत्यत सोरयो तेजो बारियम्रिदां बिन्यमयो जत्रातिसा गम्रिशा द्यामना स्वीन सदानिरस्त कुखकम सत्यंग परामधीमः जब सुदेव खस्वामी भागवत को प्रारंब करते हैं वो तीन स्लोग को दौरा मंगलाचारन करते हैं क toxicity मंगलाचारन उसे कहते हैं अगर भगवात को ध्यान करते हो यह कोई भी आप घर में काम करो कहते। कोई भी काम गुरु वैसिनर स्मर्ण करो काम को कोई भाधा नहीं आई. इसलिए इसलिए उसको कहते हция。 इसलिए उन्हें ने तीन स्लोक में मंगलाचरन किया, जो पहला स्लोक है कि हम किसको ध्यान करनी चाहिए, हमें किसी को प्रणाम करनी चाहिए, किसको हमें पुजा करनी चाहिए, बले सत्यमु परम धीमर, कि ये परम सत्यों को हमें ध्यान करनी चाहिए, क्योंकि सांस्त्र में बताया सक्तिय में जै भटाने माहभारत टो जोई कंचर्प उसार्फ अकों निच की असे माहँ आभारत ऑनेचल है इनिकी बखétais कि पथ्य गर्म था इनको पख्यम सब्सक्राइब को ने प्रनाम किया है महाभारत में कथा कि एक राजा था एक राज्यम्हें एक दिन देखा एक भ्रती घर से निकलता हुए जा रहा है तुम्हारी राज्ये से उमें जा रहा हूं, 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 अब तक मैंने सब को छोड़ दिया कियों, चुके मैं सत्य का रहा पर हूँ, मैं जानता हूँ जिसकी को कि मैं सत्य है ना, एक दिन जरूर इसको जैकार होई गा, इसलिए उन्हें ने यहाँ पर सत्य को उन्हें प्रणाम किया, बहिए सत्य में जो परमसत्य को नहें, बहिए सत्य में जो परमसत्य भगवान स्री बांके विहारी, बहिए स्री बांके विहारी लाल की, कहते हैं उन्हें ने क्या अक्यला बांके विहारी कुजा की बहिए नहीं, उनको पास में स्री राधा रानिंपो, राधाгов गृष्णा दोनों को उनने प्राणाम किया है, वहिए ये कौन है, जन्मा दस्य जिन से ये जगत का स्रिष्टी स्रिष्टी प्रड़य जिन से होता हैं भगवान का आदेश से ब्रह्माजी जगत को स्रिष्टी करते हैं संकर्जी जिगत को संघार करते हैं विश्म जगत को पालन करते हैं और जो विश्म ब्रह्मान्द हैं अन्य और बितिरेग रूप में जिन से स्रिष्टिती प्रड़य होते हैं जिनों ने ब्रह्माजी के हिर्दय में इसलिए भागवत का एक नाम है चतु स्लोकी क्योंकि ब्रह्माजी को दिया यही चतु स्लोकी की ब्याख्या में इसलिए जिनों ने सरवप्रथम ब्रह्माजी के हिर्दय में यह सारे दिपग्ज्ञान को उनने संचार किया है और जिन की माया ऐसे हैं बड़े बड़े देवता लोग भी जिन की माया में मोहित हो जाते हैं हम आगे जा करगे सुनेंगे, स्वयम, पिताम, ब्रह्मा भी जिनकी माया में मुहित हो गए, जब भगवान की ब्रह्मा जी उनकी बच्चडे सक्खाव को चुराया पहिए, लेकिन बाद में पता चला यह तो भगवान हैं, फर ब्रह्मा जी को भी नात रगटना पड़ा, इं इंद्र भी आखरे कि जिनकी चर्णे में माफी मागते हैं, इसलिए कृष्ण ऐसे के देवता हैं, जिसने किसी की अहंकार को नहीं रखा, सभी के अहंकार को उनने तोड़ दिया है, फोले एक समय समस्त देवता का भी अहंकार प्रश्टे की, फोले कैसे, फोले एक समय भग प्रश्ट जी है, नारद गयते स्वर्ग में उहां से एक पारिजात फूल लेकर के आए, नाम सुने हो पारिजात फोल की, जो कभी मुर्जाता नहीं है फोल, तब उनने फूल ला करके, नारद जी उनने कृष्ण को हाथ में पकड़वा दिया, बहले कृष्ण यहां पर त होता हूं, मैं रुक्मिनी को पास में जब होता हूं, कहता है, रुक्मिनी, मैं तेरे को जितने प्रेम करता हूं और किसी को इतना प्रेम ने करता हूं, जब सत्य भामा को पास में रहते हैं, बहले सत्य भामा तो सबसे मेरी फ्यारी है, जब कालिंदी को साथ में रहता हूं तुब इतने अच्छी हो, तेरे उसको छड़करत में कि और दुनिया में किसको जानता है नहीं। सब को पास में बोलता हूँ, अगर जिसको फूल दे दो ना सब कर बाहन करके बैठी जाएंगे। नारद जी बोले प्रभुत जल्दी जल्दी तो मेरे पास में समय नहीं। मेरे जल्दी जल्दी जाना है। पास में सबसे बड़ी राणी रुक्मनी। पास में रुक्मनी बैठी हूँ थी ठागुर की रुक्मनी को फुल पकड़वा दिया। उसको पास में बैट हुझ थी सत्यभमा, सत्यभमा कौन है? यह रधाजी के अंसस है, रुक्मणी कौन? यह चंद्रावली के अंसस है, रधाजी की प्रेम तो सर्वसर्ष्छ का प्रेम है, अब रधाजी की अंसस है, जब उनने फूल पगडवा दिया रुक्मणी को, इतने मे प्रोध करते हुए प्रोध करते हुए तमतमात हुए वो गई और सिधा मान भबन में लेट गए। कृष्ण ने कहा नारद जी कहां से आगर बिना काने के लड़ाई लगा दिए। नारद जी सत्यवाँ को मना नकले गए जब उपर हाथ रखना उन्हाथ को फेंक दिया। बल्ल आप उपर जैसे काले अंदर में उससे ज्यादा काले आप हो। आप कहते थे मेरे को सबसे जदा प्रेम करते हो। अभी सारा दुनिया को सामने जिसको खोल दिया। दुनिया क्या देखा। कृष्ण सबसे जदा किसको प्रेम करते हैं। रुक्मणी को दुनिया में प्रती बात नहुआ कि नी सब को सामने। अकेला हो तो कोई बात नहीं था, सब को सामने आपने भूल दिया, एक दो मेरे से बात मत करो, कृष्ण ने कहा, देखो रुपमनी, देखो सत्यमा, मैं तो रुपमनी को एग ही भूल दिया है, तेरे लियना में स्वर्ग से पारियात का प्रिख उखार करके ले आओ, अबले जादा बोल मत, जिसने एक फूल नहीं दे सका, वो कहते है, स्वर्ग से पारियात भृख ले आई, इतने जोटे आप हो, बले चलो, बले चलो, तो उनने गरुड़ जी को बुलाया, और सत्यमा को बैठा करके लेगे, कहा स्वर्ग में, स्वर्ग में जाकर के इंद्र से प् पारियात भृख्य के लिए, क्योंकि पारियात भृख्य स्वर्ग का सिभाई कहीं नहीं होता, तमिन स्वर्ग की इतने महिमा, अगर यहां से चला गया, स्वर्ग की महिमा ही खत में, लो देखो एग ही बरिख्य दे, दो रानी मेरी बड़ी इभटी हुई, लो मैं देने व सब के सब तूट पड़े जुद्ध करने के लिए भगवान अपना सुदर्शन चक्र सारंग धन को उठाया सब को उन्हें परास्त करते हुए देखते देखते उन्हेने बिख्व को लेकर के मर्ते जेगत में आये और सत्यभवा के घर को सामने पो दिया सत्यभवा की आनंद क कि तस्किमा नहीं इतने खूस हो गई फिर सब रहानी को बुलाया अपना घर में देखो तुम लोग सोचते होंगे कृष्णा रुक्मनी को सबसे जदा प्रेम करते हैं आरे उसको तो एक फूल दिया थैं मेरे लिए देख रहे हो पुरा विख्व को उखार करके लिए दु कि या बहुत्त प्रिया गेनिख rolled देवाने ब्लाया को देख रहे हुआ थै संद देवता कुछो मोह करने वाली भगवान की माया कट ऐसे नास्री आटि मम पूरिके प्रिकाश कि जहे हरे मंगलाचर्ण का जो दुसरा स्लो कहें देखा भागवत कफा की कितना अप्रतिक्ना लेता है जैसे यह भागवत कफा हो रही है आपको पता चला भागवत कफा वने जा रही है अगर किसी ने बोल दिया बेहिन तू कथा सुनने चले जा घर की काम काज को मैं संभाल लेती हूँ अगर किसी ने इतनी बात बता दी नहीं तो किसी की मन में इच्छा हुई मैं कथा सुनने जाऊंगी नहीं तो जाऊंगा अभी आए ने घर में बैठे हो, इच्छा हो रही जाने की कद अगर इतना किसने इच्छा कर ली न उसी समय में ठातुर जी आकर उसका हिर्दय में अबरुध दे अबरुध मतलब होता है जैसे एक बैक्ती किसी घर को अंदर में जाए और वो अपनी आपको अंदर से कुंडी लगा दे एई सही जो बैक्ती केवल कथा सुनने की इच्छा मात्र करते हैं उसी समय में ही ठाकर जी उसकी हिर्दय में अबरुध हो जाते हैं अपनी आपको बाद देते हैं इतने महिमा ये भागवत कथा सुनने की, इतने महिमा कि इच्छा मात्र से अगर सजमुष से कोई आए यहाँ पर बैठी गए, सुगदेव गुस्वामी कहते हैं उसकी महिमा तो हम बताई नहीं सकते हैं, जो यहाँ पर कथा में बैठे हुए हैं, इसलिए सुस्र से भी कथा क तर्शा को हो कोर इसलिए को नJE को सुन सकते हैं, जन्मान करे भवेत पुन्यम, जिन की करो जन्म कि कोई पुन्य उद्ञ हुआ है, वो ही बैठी की कता सुन सकते हैं, अगर कोई बले बल्या हम तो कोई भुनने कया है, तर्शा किया कथा नहीं सुन सकते? वrop2 नहीं, आओ बैटो, बैट करेके सुनतो सुनतो भी पुन्यात्मा अपनियाँ बन जाओगे, इसलिए सुस्तुर सु भी तत्ष्यनाथ, इसलिए संकर जी पार्वती को कहते हैं, क्या कहते हैं, बले अतिहारी क्रेपा जा परहोई, आतिहारी के पाजा परहोई, आतिहारी के पाजा परहोई, आतिहारी के पाजा परहोई, आतिहारी के पाजा परहोई, संकर जी कहते हैं पार्बती ये कथा में कौन बैढ़ सकता है जिसको पर में ठाबुर जी की विशे स्कृपा हुई है वही व्यक्ति कथा में वैटे करेके सुन सकते हैं कर जो तिसरा स्लोका जो मंगला चर्ण है वो हमें आस्री बात देता है भग्योप की आस्री बात देता है पर ये भागवत नहीं सुन रहे हैं जिसकी धन नहीं उसे धन परतान करता है जो धुखी है उसे सुख परतान करता है जिसको रोगी उसको निरोगदा परतान करती है भागवत भागवत से चोटी मंटा चीज को मत मागा जो एक चीज मिले सबकुछ जिवर में मिल जाए ज़ए वह चीज किया है भगवान की भक्ती भगवान की प्रेम और भगवान की सेवा बात अगर प्रभु की भक्ति मिली गई ना, घर में अगर भक्ति रुपी संपति आ गई, यह सारे संपति आपका घर में अपनी आप आजाई। इसलिए कहते हैं, छोटे बटे चीज भागवत से मत मागा करो, बड़े चीज भागो, एक छोटी से स्टोरी सुमझो, बल एक समय मामने संकर जी की भुजाचे, संकर जी खुस हो गए, बड़े बर मागो, बले वो पहले ही सोच करका आया था, मैं तीन बर मागूंगा, पहला बर मागूंगा तो मैं अंधा हो, वो था अंधा, बले पहला बर मागूंगा, मेरे अंधा मेरे का आत मिल जाए, दुसरा बर पहले से सोच करके हुआ पर मेरे को तीन बर नहीं जो मागना एक बर माग सकती हो एक बड़ा चालाग था बद एक बड़ दो हाँ रठीक है कोई बात नहीं मैरे को राज महल को उपर में हाथी को पीठ को उपर बैठ करके मैं अपना बेटे को सोने की कटोरी में दूद चाबल खाते हुए दो संकरत मान गई तो बड़ा चला गया दो पर बता राज महल को उपर में हाथी पर कोन बैठता है, बोलो, राजा म हराअ बेड़ते हैं, फ़ेर देखा स्वने के कटण, मैं बता स्वने के कटण में कोन गहाएगा, अभी राजा माहराजा ह कहा थे ही, पले दूधु चाबल खाते हुए देखो, वोग देखेगा जो आख हो तो पुट देख लिगा ना, और बेटे के देखो, साधी हो तो पुट आवगा ने तो बेटे कहां से होगा। संकर जी मान गए भईया, तो बड़ा चालाग में पिये। इसी तरह भगवान से हमें एसे एक चीज मागो, जो एक चीज मागे ना, जीवन में तुमें सब कुछ मिल जाएगी। जो भगवान राम ने पूछे बले हनुमान, तू नहीं होता तो सिता जी की उधार होना बड़ा कथिल था। बेटा, आज तेरे उपर में बहुत खुस हूँ। जो माग जी भरकर के माग ले। आज सब इछा तेरी पूरी कर देंगे। देख हनुमान से सिखो। हनुमान जी क्या करते हैं। बले बार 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 मागों, हरसी देहो सिरंग, पदस्थारोज अनुपाइनी, भकति सदा सत्संग। प्रभु देना तो हमें सत्संग दो, आपकी चर्ण की सेवा और भक्ति दो, अनुपाइनी मतले निस्काम भक्ति हमें प्रेम दो। अब देखेगे भगवान राम हनुमान जी की सर पर हाथ घुमा रहे हैं। जब हाथ हमें सर पर हाथ घुमा रहना कैलास में संकर पार्वत कर दिखा रहे हैं, वो हाथ संकर जी के सर पर है, क्यों संकर ही हनुवान बन कर आए, इतने संकर जी प्रसन हो रहे थे, इतने प्रसन हो रहे थे, देखो आज मेरे प्रहु की भक्ति मिल गया, ठाकुर्जी देख भाक्ति भागवत से माधनी चाहिए इसने निगामा कल्पतरोर गलितम फालम यह भागवत किया है यह कल्प प्रिख्यका यह पका हुआ फ्ल है एक तो पका हुआ फ्ल है बले सुखा मुखात अम्रित द्रबसंजतों फेर इसमें सूख पखी ने तोते ने उसमें चौंच मारे कहा बत है जो तोता का अंदर में एक विश्य सत्व है वो किछी कच्चा फ्ल में कभी चौंच मारेगा वो पका फ्ल में ही चौंच मारता मतलब है यह भागवत पका उड़ा फ्ल है और जिसमें तोता चौंच मार देना उसमें और भी जाता मिठास आ जाते है इसलिए एक त कि एक प्यारी ये सखी है साधारना व्यक्ति कथा कितने मिठा लगता है अगर राधा जी कोई सखी अगर कथा सुनाएगी उसमें कितना मिठा नहीं होगा इसलिए कहते हैं भया इसको पान करो अपने पहले बता दिया ये फल है अब लोगों बताओ तो फल को खाते हैं ना फल को पिते हो जो और से बोला पिछे लोगो चुपचा बेटे हो फल को खाते हैं ना फल को पिते हैं बोले जो और से लेकिन यहां कहते हैं पियो बोले भया ये पिये कहें इसको पान लेना जिसमें गोठली भी नहीं, जिसमें छिलिकाज नहीं, जिसमें किवल रसी रस है, फिर यहाँ पर पिवता मतलब है, यह इसको पिये तो देखना, जैसे कोई जूस हो, हम किधर से इसको पिते हैं, जैसे कोई जूस किधर से पिते हो, मुह से पिते हैं, अभी जू रस को पान कर और किदे से पी रहे हो कानों से जिसको मुह से नहीं पी जाती है और मुह और कानों में पिने का फरेटी आई चीज को समझों क्यों यहां पर कहरें कानों से पीओ क्यों करने हैं जब कोई चीज को मुह से पिएंगे ना, आप देखना अंदर में ठिकेगा नहीं, निकलेगा, कोई चीज मुह से पिऊ निकलेगा, लेकिन जो आप चीज कानों से पिऊ फेर निकलेगा कभी, वह निकलेगा नहीं, करते भागवत भक्तिरस को कानों से मुह से नहीं पिया करो, बहुत पीते तो वह सब निकल जाती हैं वहले क्यों हमारी अंदर में काम प्रोध लोग छे भी छे ना मरे अंदर इसलिए एक तरफ पर की और दुसरे तरफ से यह निकल जाती है इसलिए कहते ऐसे कौन सार नियम है अगर इसको पीए यह कभी निकलेगा निक जिसको अभी इसका उतर दे पाता है, जो उतर देगा न इनाम दोंगा, जैसे एक घड़ा है, घड़ा में छेदी छेदे, अगर उसमें कोई पानी डालो तो प्या होगा, वो निकल जाएगा, बले ऐसे कौन सा उपाय हैं, भले उसमें जितने छेद क्यों नहीं हो, उसमें डालो तो वो कभ पानी को अंदर रख लोगे ना भले ही उसमें जितने चेद कियों नहीं निकले का कियों वो अल्लेडी पानी को अंदर में ही दुबा हुआ है जब यह चीज को समझो इसने सुग्देव गुस्मामी कहते हैं जड़े भी हमारी अंदर में कामना वसना है काम कोद है हर समय अगर हम यह कथा रुपी अंबरत में गोलता लगाते रहेंगे फिर एक बोंद भी निकलेगा नहीं जैसे देखो जैसे कथा में बैठे किसको काम सता रहे ना किसको कोरोग ना किसको लोग सता रहे क्यों यह भाग क्थार्स कोन पान कर सकते हैं और शीक और भावुग है यही दुव आप लोग को यहां जो बैट है ना बड़े पुन्यात्मा हो सुद्देव घुस्वाम कहते हैं तभी यह कथा में आप लोग बैट है हो बड़े भाग्ये से यह कथा सुनने को हमें मिल रहा हैं अब लोग बड़े बैट हमेट करना लगता है घुटान में दर्द हो रहा है अब बड़े जाओ अब प्रवकर कितने में नाच लो और थोड़ी सी कथा शुना करके आपके ठोट एगे तबर सम्ठाइब जाए गए मेरी आ ओं याहो जाहे महाद करे दे जुदा कराया है मेरी आ ओं याहो जाहे तो अब प्रवकर कराया है में जानू या मोजाने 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 आपने लाली है इसकी हर आपने है इपके आपने है हर आपने है इपके आपने है हर आपने हर आपने है हर आपने हर आपने हर आपने है झाल झाल जश्राद ने तुझे आद किया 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 बतना जजमें बतना उतिया तदिना भी अखन क्या खाया है ये मेरा रूदा हो जाए बतना जजमें बतना जजमें बतना जाए मुझे इस जग में बतना जाए मुझे इस जग में बतना जाए मेरे प्यार में दिल की दाना किया ये इस जग में बतना जाए मैं इस जग में बेगा जाए ये इस जग में बेगा जाए मैं इस जग में बतना जाए मैं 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 बतना जाए झाल झाल प्रश्चा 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 प् तो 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 गुद्धार नुद्धार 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 े एक बर हात उता कर गफें के बहुतर हरी कर्चिर्ष्ट हरी क्रिश्ट्र शितम चिझ्रद्धादा बतारyan rush हरे राम, हरे राम, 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 र सारे ग्रन्थ रिके थे पहले तो उने बेद दुआ चार बेदर उपने विभा ज़ा किया फेर उसको बाद में उपनिशत बनाए ब्रह्म्हसुत्र उसको बाद में फ़रेशक्तर पुरान त्री सुद्रों को बेद अधिकार नहीं पंचम बेद श्री महाभारत बनाए लेकिन इतने सारे गृएंतों बनाने का बाबजुद भी, उनकी मन में सांति नहीं मिल राता। एक दिन स्री नारत जी, इर्टन गरते करते आई, ब्यास, लगता है तेरी मन में सांति नहीं, सूख नहीं, गुरु जी आप सही बता रहे हो, मैंने जीन कल्यान के लिए सारे ग्रंत का बनाया, लेकिन अंदर सही मैंने को सांती नहीं मिल रहे हैं, जो मुध्य सांती नहीं मिलता हैं, फिर ग्रंतों को पढ़कर दूसरों को सांती कैसे मिलेगी, आप तो गुरु जी हो, गुरु जी मतल कर दिए गुरु का काम आपका सब जान तो आप बताओ मेरी अंदर में कमी किया चेंज गिए तब इसलिए नारद जी बहुत देखो प्लजथा धर्मदय सार्था मुनिबर्जा नोकिर्थित नतथा बासुदे वस्य महिमा जेन वर्मित तुमने दूसरे धर्म को दितुने साकुर को भजन की बात नहीं बताए भगवान की चरित्र को सुंदर सुंदर चरित्र को बर्णा नहीं किया इसलिए तुमने सांती में मिल रही है बले ना गुर्देव हमने तो भगवान की कथा लिखी है दूसरे दूसरे पुरान में लिखा तो है लेकिन जिकना तुमने दूसरे धर्म, अर्थ, काम, और यह सांसार की धर्म को जितने बरना किया है, जो आत्मा धर्म की बात दून नहीं बताएं, दूसरे धर्म को बार में तो बताया है, लेकिने आत्मा धर्म की बार में क्यों नहीं बताएं, इजले तुमको सांती सुझ नहीं मिलता है, आत्मा को कब सांति निलेगी सभई भुल्सान वपरो धर्णा जब भक्ति रधक्ष्या जे जब तक ये जी ठाकुर जी की सरना में नहीं जाए तब तक जीन पो सांति मिलने वाले नहीं इसले तुम ये भागवत ग्रंत मर्णा करो जिसमें हरी की सुंदर सुंदर चर्चा कृष्ण कैस में इस से बढ़ जाती है भगवान को थोड़ी कोई दुन्या में बांग सका लेकिने मैया जसोदा उनको उखल में बांग जती है अगर कभी कृष्णा मखन खाई मैया बली लालात मने मखन खाई पर दर जाते मिया मिरेको नहीं मारे करे क्रिश्ण क्या कहते है मैया मोरी मे कृष्ण डरकुमार कहते हैं इस उचीर को तुमें लिखे हो कृष्ण के इसे भगवान हो करके सखा लोग घलते-घलते कृष्ण जब हार जाते हैं कृष्ण गोड़ा बने करके सथां को ले जाते हैं कभी तुमने इस बात बताई तुम इन बताया नहीं तभी तो सांति नहीं मिले अगर सांति पाना चाहते हो भगवानी की चरित्र को सुदर रूप मे भर्णा करो इसलिए यहां पर शरी ब्यास कर्द सिख्ञा देते हैं तो अभ्यास दो नमारायन है और साधारन मेरे यहां प उससे ही दुख आता है, इसलिए यहां सिख्या करते हैं, जब तक हम ठाकुरुजी की भजन नहीं करें, ठाकुरुजी की खिर्टन नहीं करें, ठाकुरुजी की महिमा को नहीं गाए ना, तब तक यह आत्मा को सांती मिलने वाले नहीं, जैसे उदार में गते हैं, जैसे एक प उद्री में उद्र आएगी। जैसे दिया जलाओ उसका लुग किदर जाएगी। बोलड़ किदर जाएगी। नाली में। नदी में अर लाश्ट में जाकर कि इसमुद्र में मिलता है। आप देखना, जो जहां से आया है ना, वो उद्वर ही जाने के लिए कोजिज़ करता है, इसलिए हम जीवन में क्या चाहते हैं, सांती, सुक चाहते हैं, अब बताओ, जीवन में कौन दुखोकर्ष्ण चाहते हैं, कोई दुखोकर्ष्ण चाहते हैं, कोई भी दुखोकर्ष् युझ आनन्ड स्वरुप कि भगवान कृष्ना, इसले हो ज्हए बले सचिता आनन्द रुकाया। हाननन्द सट्य सवरुप, भगवान ज्ञड सवरुप, भगवान आनन्द सवरुप TP mastery prac yourado suis, we immediately sound son, we are himself sonat, nevertheless a sex son, we are certain los you seeking this sound में लाकाट वेने लोगार पर वुण रहें गॉद्धां रहा हूं longer जोबंद्ध एक गंडाध बातने थेंजरे पार माताइट सा सबसुन हो इक हो जाहें लड़ी सद्द्धाव फिन्धी कहां और गर में घर में तो काई रोड़िया है कि ये चीज'. हम जहां शुक भूणनी चाहिए उहां नहीं भूट करें गल्त जागा वर संसार में शुक भूण रहे हैं अपना बीबी से, अपना बच्चों से, अपना माता से, परिवार से, यहां से शुक धूणते हो और जो स्वयम एक दिन नस्वर एक दिन नस्ट होने वाले तुमको सा अम्रितस पूतरा, तुम था अम्रिता-जा पूतर लोग हो, तुमेव माताचा पिता तुमेव बंदुसस सखा तुमेव भगवान हमारे सब कुछ है तलिए अगर उनकी चरण में सांती बूलेगे तभी सांती मिलेगा, नेता संती मिलेगी नहीं तलिए नारत जी भोले भि अगर तुम सांति शुपाना चाहते हो, क्या करो भागवद्ध गरंतग बनाओ, इसी सही सुख मिलेगा, फिर नारद जी पर आपना कथा सुनाते हैं, देखो, मेरी कथा को सुनाते हैं, जगत में इतने बड़े कही से लिमाएं, सब दुनिया में मेरी जजितार की होता है, ओम अज्ञानत मिरांदश्या, ज्ञानांग नशलाकया, जक्षुरुन मिलितं देना, तश्मे शीवुरवे नमा, बांछा कल्पतरू व्याष्या, क्रिपा शिन्दू वैवचा, पतितानम पावने भ्यो वैष्णवे भ्यो नमो नमा, जयत्रीकिष्ण जयतंग दयाल प्र सबसे पहले गुरुपात पद्म, ओम विष्णु पादस्टो तरहता स्री स्री मा, जयत्रीकिष्ण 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 जयत्रीकिष्ण।